अगले कॉलर आज ये खुशी की बात है कि कॉल करने वालों की संख्या आज कई गुणा ज़ादा है लोग इच्छा तो व्यक्त करें प्रत्यक्ष बाजार पर इसका प्रणाम हम देखना चाहते हैं अगले कॉलर नमस्कार करने होगे हमारे को चीनी उत्वाद का वहिश्कार करना पड़ेगा ये देखने का आया है कि सुरू में भी हमारे जेस के अंदर तरफ़तम इस चेंज है ब्यापार करने की द्रश्टी से आई थी और जेस को आर्थिक रूप से कम जोड़ करके उसके बाद जेस को पर सथा पर का वी जो वही थी इसलिए हमारे को समाज को अपना कारे करना चीजिए इसकी नमस्कार बोलिये इंडिया चाइना को जबाब नहीं दे सकता है क्या कहना है आपको अमारे जितना भी अत्यार है बाक्षे में बंद करके इंडिया चबाब देनी से नहीं नहीं को चलिए हम दूसरे कॉलर के पाथ चलते हम कहेंगे कि अच्छी बैंडवीत के साथ कॉल के रहे तो अच्छा होगा अगले कॉलर नमस्कार हम आपको पैकेज दिखाते हैं कि दूसरे देशों में कैसे कहा कहा क्या ब्यान चाइना के प्रोड़क्ट पर है दोस्तों आज चीन के सस्ते और निमनिस्तरिये उत्पादों ने भारतिय बाजार पर कबजा कर लिया है ये ना सिर्फ हमारी अर्थ विवस्ता को गुलाम बना रहे हैं बलकि हमें और हमारे वातावरण को बिमारियों का घर बना रहे हैं इन्ही हानिकारक उत्पादों को बेच कर चीन अपने आपको मजबूत कर रहा है चीन की मजबूत से ना हर और से भारत को घेर रही है इनके आयात के मुकाबले हमारा निर्यात 10 फीजदी भी नहीं है। भारतिय वेपारी चीन से आए उत्पादों पर 160 फीजदी से 600 फीजदी तक मुनाफ़ा कमा रहे हैं। ऐसे में सवाल उड़ता है कि क्या हमारी सरकार और वेपारियों को केवल मुनाफ़ा ही दिखता है। क्या देश हित यहां कोई माइने नहीं रखता। क्या हमारे बच्चों का स्वास्ते हैं हमारे लिए कोई माइने नहीं रखता। लेकिन दूसरे देश इससे सतर्ख हो गए हैं। न्यूजिलेंड के विज्ञानिकों ने कपडों में प्रियोग होने वाले क्यामिकल फॉर्मिल्डी हाइट की मात्रा 900 गुना अधिक पाई जो शरीर के लिए घातक है। इसके बाद न्यूजिलेंड ने चीनी कपडों को बैन कर दिया। योरॉप और अमेरिका ने चीनी उत्पादों के लिए अपनी नियामक प्रणाली में काफी बतलाव किये हैं। लेकिन हम अभी तक आबेल मुझे मार वाली का हावत बल टटे हुए हैं। ताइवान में 90% चादरे चीन से आयात की जाती हैं। लेकिन इन चादरों में प्रियोग होने वाले मैथनॉल रसायन के प्रियुक्त होने पर जो शरीर के लिए काफी नुकसान दायक हैं। चीन में बनी सस्ती दवाओं से लगभग दो लाक लोगों की मौत हो चुकी है। मचनियों को ताजा रखने वाला रसायन कार्बन मोनो अकसाइड भी चीन से आता है जो शरीर के लिए घातक है। चीन के उत्पादों की जाच करने वाली संस्था ने बताया है कि चीन का हर पाच्वा उत्पाद शरीर और वादावरण के लिए हानिकारक है। ये खबर आने के बाद एक नामी कंपनी ने अपने 15,000 चीनी खिलोनों को बाजार से वापस ले लिया है। इन में पाए गए लेड रसाइन की मातरा काफी अधिकती जो बच्चों के लिए प्राणगा तक हो सकती है। अमेरिका में एक सबताहा में पालतू 12,000 कुत्ते और बिल्लियों की मौत हो गई। बाद में पता चला इन पैट्स ने चीन में बना पैट्स फूट खाया है। तुरंत अमेरिका ने इस फूट को बैन कर दिया। अंडो और दूद से बनी चीनी सामान को दक्षन कोरिया और सिंगापुर ने वापस लोटा दिया। लेकिन भारत में चीनी आयात बढ़ता जा रहा है। 2002 में ये आयात 1.9 प्रतिशत था लेकिन आज सकल घरिलू उतपात का बढ़कर 10 प्रतिशत से भी आगे निकल गया है। ना तो सरकार ही इस और ध्यान दे रही है और ना ही समाच। आज चीन हमें शारेदिक रूफ से कमजोर करने के साथ आर्थिक रूफ से भी गुलाम बना रहा है। क्या कहेंगे? अगर हमें अपने देश को बचाना है तो हमें खुद आगए आना पड़ेगा क्योंकि हमारी सरकार गूँघी और बहरी हो चुकी है इसी लिए हमें चाइना के सभी प्रोडक्ट को नेगलेक्स करना पड़ेगा और चाइना के बजार को अगर हम खतम कर देंगे तो 32,3-3,3-3 से गमजोर हो जाएगा और हम चाइना को 19 किलो मेटर जो आगया है उसको 19 किलो मेटर क्या 38 किलो मेटर दूर भगा कर अपने देश का करेंगे कि हमस्काइब के कॉलर को कहेंगे कि बेटर कॉल करने के हम शाम को पाच बज़े से लिए के आड़ बज़े तक कॉल करने वाले कॉलर का प्रस्टिक्षन चलाते हैं अगले कॉलर के पाथ चलते हैं नमस्कार नमस्कार सुरेची जहिन जहिन बोलिए हाँ सुरेची ऐसा है ओसामा के लिए ओमावा बनने की जिरोत है आज हमारे हिंदुस्तान के को बिवार समझ के ये कुछ चारफाज बेड़िये जह हैं ये ख़ड़े हैं और एक किंगो पी भेड़िया बिल्कुल रिपड़ पड़ा है बिल्कुल और हमारी आँख नहीं कुली तो सारे डेड़िये आकर हमें बिमारे हिंदुस्तान को घेर लेगे खा जाएगे बिल्कुल इस हिंदुस्तान का इलाज यह है देशी इटी से नहीं होगा दन्यवाद हमेरे इन कॉलर ने पंदरा दीन पहले करिब तीन हफ्ते पहले बताया था कि कुछ देश में गलत होने वाला है ऐसा है इनको हो रहा है और यही बात उसके बाद सामने आई है अगले कॉलर नमस्कार बोलिए आज के मुद्दे पर मेरा कहना है कि यह एक गंभीर विचा है यदि चीन को सबक सिखाना है तो पूर नीती से नहीं पूर चलिए शायद कॉलर से ब्रिक के बाद आपका एक बार फिट से स्वागत है आप देख रहे हैं बिंदास बोल और बिंदास में हम आ सामने मुद्दा लेकर आया है कि क्या चीन के इस आकरमन के खिलाव सरकार और समाज दोनों गंभीर नहीं है अब तक कि हर कॉलर ने इस बात से सहमती जताई है कि यह ऐसा है अब सीमा में 19 किलोमेटर चाइना घुसकर आने की बावजूद भी 1.9 प्रतिशत भी उसके उत्प गंभीरता या भारत के प्रतिया गंभीरता ये ऐसी ही चलती रही तो क्या होगा कई कॉलर हमारे साथ चुड़े हैं उनके पास भी जाएगे सुनते हैं क्या कहते हैं नमस्कार भारत के होते हैं नमस्कार हलो बोलिए हाजर मैं प्रकास चिंद्र मिस्टा बोला हूँ राज की अदेज जन्सेव पार्टी लखनों से हाँ आज चाइना के उपर हम लोगों ने प्रोग्राम भी किया है और लखनों की जन्ता से अपील किया है हम लोग जो है चीनी प्रोड़क्त को न ले और इस कारिक्रम में हम लोगों ने मार्च भी निकाला बिदान सभा पे चाइना का पुतला भी ठूक गया है वाँ और साथी साथ हम लोगोंने जो है वो आगामी साथ और आग सारीकों हम लग लगनों में चाईना का सारा सामा निकठा करेंगे। और विद्धान समा पे जिस तरह से गांडी जीरे बिजेसी बस्थों का वैसकार किया था, उसी तरह से हम लोग भी उसकी होली जलाएंगे। तो सारे देश्वासियों से अपील है कि वो चाइना का प्रोड़क्त इस्क्रवान करना स्वोड है चाइना खुद बाखुद कमजोर हो जाएगा और साथी साथ जंसेवग पार्टी की यह भी अपील है सारे पोलिटिकल पार्टी से कि वो कांग्रेश जैसे डूलमूल रही अ प्लाने वाली पार्टी से तुरंत समर्थन वापस ले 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 अच्छा एक अभियान है और देश में ऐसे कोने-कोने में चल रहे शुरू हो रहे कुछ-कुछ अभियान ये बड़े रूप में शुरू हो यही आज के बिंदाजबोल का उद्देश है ऐसे सारे खबरों को ह आपके इस कारवाई को आपके इस चाइना के खिलाप के युद्ध को हम जरूर प्रशीद्धी देंगे हम तक ऐसे विशो के लिए आप संपर्क कर सकते हैं और ऐसे सामानों की सुची से लेके कई चीज़े हम सुदर्शन टीवी.com पर भी आपके लिए जानकारी की रूप म अगले कोलर नमस्कार बोलिये बगार कर टेक्सिशन भी बढ़ेगा और चाइना की उपर दवा भी बढ़ेगा कि उसका माल अवेद घोसित हो चुका तो इंडिया का बहुत बड़ा बजार उसके आच से जाएगा तो इस तरह की हरकत करने से बाज आएगा तो दोनों तरफ से उपर दवा बनाना पड़े झाल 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